नमस्कार, आज हम व्रत में खाने वाले सूखे चटपटे आलू बनाएँगे। इनको बनाने के लिए चार से पाँच उबले हुए आलू लिए हैं। सेंधा नमक एक चम्मच, कसूरी मेथी आधी छोटी चम्मच, दो से तीन बारीक कटी हुई हरी मिर्ची, लाल मिर्च पाउडर आधी छोटी चम्मच, काली मिर्च पाउडर एक चौथाई छोटी चम्मच, जीरा एक चम्मच, हरा धनिया दो बड़े चम्मच या गार्निशिंग के लिए अमचूर पाउडर आधी छोटी चम्मच, देसी घी बड़ा डेढ़ चम्मच और एक सूखी हुई लाल मिर्ची ली है। सबसे पहले हम आलू लेंगे। आलू को बारीक टुकड़ों में काट लेंगे। आप अपने हिसाब से छोटे या बड़े टुकड़े किसी भी प्रकार से काट सकते हैं। आलू कट कर तैयार हो गए हैं। चलिए अब हम इनको सब्जी बनाते हैं। सबसे पहले हम एक कढ़ाई लेंगे। कढ़ाई गर्म होने पर उसमें घी डाल दिया है। आप मूंगफली का तेल भी डाल सकते हैं। तेल गर्म होने के बाद हमने आंच को धीमा कर दिया और सूखी हुई लाल मिर्ची डाल दी। इससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है और एक मिनट के लिए इसको भून देंगे। उसके बाद हम जीरा डाल देंगे। जीरा डालने के बाद हम जीरे को चटकने देंगे और हल्का ब्राउन होने तक भूनेंगे। हरी मिर्ची डाल दी है। हरी मिर्ची डालने से तेल में तीखापन आ जाता है और सब्जी बहुत ही स्वादिष्ट बनती है। धीमी आंच पर हम इनको हल्का ब्राउन होने तक एक मिनट के लिए भूनेंगे और हिला देंगे। उसके बाद हम कसूरी मेथी डाल देंगे। इससे इसका फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। इसको हिला देंगे और तुरंत हम इसमें उबले हुए आलू डाल देंगे। आंच को हमने अभी भी धीमा ही रखा हुआ है। आलू डालने के बाद हम इसको अच्छी तरह से दो तीन मिनट के लिए आलू को भून लेंगे। भूनने से आलूओं का बहुत अच्छा स्वाद आ जाएगा और ये कुरकुरे क्रिस्पी भी बनेंगे। और बीच बीच में हम इनको हिला देंगे ताकि सारे आलू जो हैं अच्छी तरह से भुन जाएं, फ्राई हो जाएं। आलू जो हैं हल्के से फ्राई हो गए हैं। इनको हमने और फ्राई होने तक, क्रिस्पी होने तक पकाएंगे। अब हम इसमें व्रत का सेंधा नमक डाल देंगे, लाल मिर्च पाउडर, पिसी हुई काली मिर्च डालकर इसको अच्छी तरह से हिला देंगे ताकि सारे मसाले जो हैं सब्जी में, आलू में अच्छी तरह से मिक्स हो जाएं और कोट हो जाएं और इनका स्वाद जो है सब्जी में आ जाए। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं। दो तीन मिनट के लिए हम इनको ऐसे ही पकाएंगे ताकि सभी मसालों का स्वाद इसमें आ जाए। आप मेरे चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करना। हम इसमें हरा धनिया डाल देंगे।
आप इसमें इस समय आधे नींबू का रस भी डाल सकते हैं और स्वाद बनाने के लिए। आलू जो है क्रिस्पी होना शुरू हो गए हैं। आप इसे पूड़ी के साथ भी खा सकते हैं और दही डालकर भी इसको खा सकते हैं। ये बहुत ही स्वादिष्ट बनते हैं और सबको आलू तो बहुत ही पसंद आते हैं। हम बीच-बीच में इसको हिलाते भी रहेंगे ताकि सभी आलू जो हैं अच्छी तरह से पक जाएं। अब हम लास्ट में इसमें अमचूर पाउडर डालकर इसको अच्छी तरह से मिक्स कर देंगे। अमचूर पाउडर बाद में ही डालना चाहिए क्योंकि अमचूर पाउडर पहले डालेंगे तो उसमें कई बार कड़वापन आ जाता है। अमचूर पाउडर और सभी मसाले इसमें अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं। आलू भी क्रिस्पी हो गए हैं, बन गए हैं। अब हम इनको एक दो मिनट के लिए डाल देंगे ताकि अमचूर जो है अच्छी तरह से अपनी खटास, अपना स्वाद आलूओं में छोड़ दे। और इसको बीच में भी हिलाते करछी से चलाते रहेंगे ताकि सभी मसाले अच्छी तरह से भुन जाए। आलू की सब्जी बनकर तैयार हो गई है। vrat ke sukhe aloo बनकर तैयार हो गए हैं। चलिए अब हम इसको सर्व करते हैं। मैं तो खाऊंगी और आप भी इस रेसिपी को ज़रूर बनाइए और खाइए, अपने अनुभव ज़रूर शेयर कीजिएगा। अगर मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन दबा दीजिए ताकि वीडियो की आपको नोटिफिकेशन मिल जाए और अपने अनुभव ज़रूर शेयर कीजिए। देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।